बदायू में थाना ओगैती चेत्र के अंदर गर्द गाउ करिया मई में एक ही रात में तीन घरों के ताले तोड कर हुई लाकों की चोरी मामलाव घैती थाना चेत्र के गाउं करिया मई का है जहां चोरों ने एक ही रात में तीन घरों को अपना निशाना बनाया गाउनिवासी हरी सिंग कहीं शादी में गई होए थे, घर पर मा अकेली थी चोरों ने हरी सिंग के घर से करीबन 18,000 की नगदी वा एक लाग के करीबन जिवरात राम भरू से वा ओम बीर के घर से भी नगदी वा जिवरातों की चोरी हो गई आए दिन लूट चोरी जैसे खटनाएं हो रही है और पुलिस की नीम नहीं तूट रही एक ही रात में तीन जगा अलग-अलग घरों में चोरी हो जाना और गाउं में इतनी बड़ी खटना होने के बाद भी मौके पर दो कॉंस्टिबल भीजकर मौका मुखना कराना यही करण है कि पुलिस की लापरवाही से चोरों की होसले बुलंद होते नजर आ रही है करीब एक मेना पहले भी खर में ही खड़ी एक बाई को चोर चोरी कर ली गए थे जिसकी आज तक जानकारी नहीं मिली जबकि सरकार दावा कर रही है कि पुलिस अपना काम कर रही है अब या तो पुलिस की लापरवाही या फिर पुलिस की सहन या कारे जोरों पर है जिसे धाना पुलिस रोपने में नाकाम सावित हो रही है अब देखना या होगा कि पुलिस कारवाही करेगी और कैसे अग्यात की तहरीर पर सचका परदा फास करती है बदायों से संभात आता पुस्पेन कुमार की रिपोर्ट पंजाब चार उनके कपड़ा लगता चीजवत घर में रखी ती अठारह यार रुपया नगर रखा था और बच्चे बच्चन के जो भी रुपया इनके अलगला सामानता साव तो यह चाज जोड़ी असुलिया खड़ुआ और यह घुच्चा होते हैं पैने के जनानी के बे स सब कुछ चला गया यहां से अटारह रुपय नगर चला गया अपने मैं पुलिस्मानों के धूरे सुवेर यह आया था चे बजे तब इनने यह कही तो तुम खांसे आयो मिन्साम में शिक्तुल भसा हुआ था मेरे घर कोई नी था और मेरी बवेटा है उन्हेने तो ताला ब पर आप बताओ क्या सकतना तो ने यह बताई में लिए तो कर तो मैं अपने घर जा कर देखो पहले और ना दो ने बद्दी बद्दी पहलना उसके बाद में पर सूचनागवाद पुलिस ने अब तक क्या कारवाई कर चुकी है और साब आए दो पुलिस बारे तो भी अपन आए निगदी बदी टेप सूर दरू आए